आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बेकरी जैसे बिल्कुल ही खस्ते करारे suji ke biscuit की रेसिपी, जिसको बनाने के लिए हमें किसी ओवन की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये बनाना काफ़ी आसान है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस रेसिपी की शुरुआत करते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक मिक्सिंग बोल लेंगे और उसमें मैं डाल रही हूँ एक कप सूजी। तो आप बारीक या मोटा कोई भी सूजी ले लीजिए, सारा ही चलेगा। उसके बाद डाल रही हूँ मैं इसमें वन थर्ड कप गेहूँ का आटा और अब डाल रही हूँ मैं इसमें थोड़ा सा दो चुटकी के करीब नमक और अब उसके बाद डाल देंगे इसमें इलायची पाउडर। और इलायची पाउडर डालने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच सफ़ेद वाले जो तिल आते हैं उनको। तिल डालने के बाद अब इसमें ऐड कर देंगे पाउडर शुगर, आधा कप लिया है मैंने। चीनी डालने के बाद अब इसमें मैं डाल रही हूँ रिफाइंड ऑयल, वन फोर्थ कप लिया है मैंने इसको। अब सबसे पहले इस मोयन को आटे में मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके देखिए ये इस तरह का मिक्सचर हमें मिल जाएगा। और अब इसमें डालेंगे दूध। तो दूध एक साथ बहुत ज़्यादा मत डालिएगा, थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालिए। अभी मैंने आधा कप दूध लिया है, लेकिन ये पूरा ही दूध इसमें नहीं लगेगा। और दूध डालकर एक सॉफ्ट सा डो रेडी करेंगे। तो यहाँ पर डो को हमें सॉफ्ट ही रखना है क्योंकि हम लोग यूज़ कर रहे हैं सूजी। तो सूजी क्या होता है, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेती है थोड़ी देर के बाद। तो सॉफ्ट सा डो हमारा रेडी हो चुका है और अब इसको ढक देंगे। ढककर पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे जो हमारा आटा है वो अच्छे से सेट हो जाए। और दूध देखिए इतना बच गया है, तो लगभग वन थर्ड कप या उससे कम ही दूध मैंने यूज़ किया है। तो पंद्रह बीस मिनट के लिए मैंने इसको ढक कर रख दिया था और अब जो डो है वो अच्छे से सेट हो चुका है। आप देख सकते हैं पहले काफ़ी सॉफ्ट सा था, बट अभी ये बिल्कुल ही अच्छे से सेट हो चुका है। सूजी ने काफ़ी सारे दूध को अब एब्जॉर्ब कर लिया है और अब इस डो को थोड़ी देर के लिए पहले इस तरीके से ही गूँथ लेंगे, लगभग दो से तीन मिनट के लिए। और उसके बाद इसको दो पोर्शन में मैं डिवाइड कर दे रही हूँ और एक पोर्शन से अब बेलेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमारा प्लेटफॉर्म है उसको घी से ग्रीस कर देंगे, अदरवाइज़ चिपक जाएगा। तो घी से ग्रीस करने के बाद अब इसको हम लोग बेल ले रहे हैं। तो बहुत पतला नहीं बेलना है और हल्के हल्के हाथों से ही बेलना है। तो बस देखिए अब बेल कर भी फटाफट से रेडी कर लिया है मैंने। बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हल्के हल्के हाथों से इसको बेलना है। और बेलने के बाद मेरे पास ये इस तरीके से कटर है, तो मैं उससे इसको काट रही हूँ। अगर आपके पास ऐसा कटर नहीं है तो आप नॉर्मल जो चाकू आता है उससे भी काट सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है। तो सबसे पहले किनारों को हम लोग हटा देंगे। ये देखिए किनारों को हटा देंगे और उसके बाद इनको एक स्क्वायर शेप में बिस्किट को बना लेंगे। तो छोटा बड़ा जैसा आप साइज़ चाहें वैसा कर सकते हैं। तो बहुत बड़ा भी ना रखिएगा, अदरवाइज़ फिर ये टूटने लगते हैं। देखिए सभी बिस्किट्स को मैंने काट लिए हैं और अब इनको प्रिक कर देंगे एक फोर्क से, जिससे ये फूले नहीं। तो देखिए ये इस तरीके से हमें रेडी करना है और आप इसकी थिकनेस दे सकते हैं। तो जैसे हम स्टफ पराठा बनाते हैं उससे थोड़ा सा पतला करना है और थिकनेस को बहुत ही कम नहीं रखना है। तो बस सभी को बेल ले रही हूँ मैं इसी तरीके से और उसके बाद इनको फ्राई कर लेते हैं।
तो फ्राई करने के जो तेल चाहिए वो मीडियम हॉट होना चाहिए, साथ ही इसका जो फ्लेम रखेंगे हमेशा मीडियम ही रखना है, नहीं तो जो ये बिस्किट हम बनाएंगे ना वो ऊपर से तो अच्छे से कुरकुरे हो जाएंगे लेकिन अंदर एकदम सॉफ्ट रहेंगे। तो इनको डालने के बाद तुरंत ही इसको नहीं चलाएंगे, थोड़ी देर वेट करेंगे क्योंकि ये अभी काफ़ी सॉफ्ट है। जब थोड़े से हार्ड हो जाएंगे तब हल्के हल्के हाथों से इनको पलट देंगे। तो बहुत ही सावधानी से इनको पलटिएगा, अदरवाइज़ ये बहुत जल्दी टूट जाते हैं। उसके बाद जब थोड़े से और हार्ड हो जाएंगे फिर उसके बाद कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर आप इनको चाहे जैसे हैंडल कीजिए और इसको बस उलट पलट कर फिर उसके बाद फ्राई कर लेंगे गोल्डन कलर आने तक और ये क्रिस्पी हो जाएंगे तब तक। तो देखिए जो हमारे बिस्किट्स हैं वो बनकर रेडी हो चुके हैं, अच्छे से गोल्डन कलर आ गया है, साथ ही क्रिस्पी हो चुके हैं। तो चलिए इसी तरीके से जो बाकी के बिस्किट्स हैं उनको भी हम मैं फ्राई कर ले रही हूँ। तो लीजिए ये फटाफट से बनने वाला बिस्किट हमारा रेडी हो चुका है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.